भारत बना रहा सीक्रेट वेपन, पल भर में आएगी तबाही। पलक झपकते गायब होंगे दुश्मन के हथियार। दुर्गा टू, भारत के छिपे हुए लेजर हथियार विकसित हो गए हैं, पर चुनौतियाँ बरकरार हैं। 2023 में दुर्गा निर्देशित ऊर्जा हथियार का पहला प्रोटोटाइप दुर्गा टू। युद्ध के मैदान में एक से बढ़कर एक अत्याधुनिक हथियारों को देखने के बाद भी कई हथियार अभी हमारे सामने पेश नहीं किए गए हैं। ऐसा कहा जाता है कि विश्व के तीन बड़े देश अमेरिका, रूस और चीन ने अपने बेड़े में कई ऐसे हथियार शामिल किए हैं जिनके बारे में दुनिया अनजान है। ऐसा ही एक सीक्रेट वेपन भारत भी बना रहा है, जो पलक झपकते ही दुश्मनों के उन्नत हथियारों को तबाह कर देगा। यह हथियार एटम बम से भी खतरनाक माना जाता है। भारत के सीक्रेट वेपन कहे जाने वाले हथियार को दुर्गा नाम दिया गया है। दुर्गा का अर्थ है directionally unrestricted ray gun array, जिसे वॉर एक्सपर्ट्स द्वारा तबाही का दूसरा नाम भी कहा गया है। क्या है दुर्गा? डीआरडीओ द्वारा सेना के लिए बनाया जा रहा एक सीक्रेट वेपन है, जिसकी अधिक जानकारी सार्वजनिक नहीं की गई है, इसलिए हम वही आपको बताएँगे जो अब तक पब्लिक डोमेन में दिया गया है। दुर्गा को आम भाषा में एक लेजर वेपन भी कहा जाता है, जो बेहद सटीकता से किसी भी लक्ष्य को तबाह कर सकता है। डीआरडीओ फिलहाल 100 किलोवाट और वजन में हल्के हथियार पर काम कर रहा है, जो जल्द ही सेना में सेवा के लिए उपलब्ध हो जाएगा। वही लेजर हथियार विकसित करने में अग्रणी प्रयोगशाला laser science and technology centre पहले भी एक 25 किलोवाट लेजर वेपन डेवलप कर चुकी है। इस टेस्ट वेपन की क्षमता 5 किलोमीटर थी। हालाँकि दुर्गा कोई नई परियोजना नहीं है, ये 2000 के दशक की शुरुआत में लॉन्च हुई थी। पिछले दो दशकों के दौरान विभिन्न रिपोर्टों में इस परियोजना के अस्तित्व का उल्लेख किया गया है। बेहद सुस्त गति से आगे बढ़े इस प्रोजेक्ट ने असली रफ्तार 2017 के बाद पकड़ी, जब डीआरडीओ ने तत्कालीन रक्षा मंत्री अरुण जेटली की उपस्थिति में एक परीक्षण सुविधा केंद्र में एक किलोवाट के लेजर वेपन का टेस्ट किया था। अब डीआरडीओ इससे अप्रत्याशित वृद्धि कर इसे 100 किलोवाट की क्षमता के साथ तैयार करने की योजना पर काम कर रहा है।
सवाल उठता है कि कैसे काम करेगी दुर्गा? देखो, ब्रेकिंग डिफेंस के अनुसार लेजर तकनीक इस तरह से कांच के उपयोग से सूर्य की रोशनी को एक जगह केंद्रित करने जैसा ही है। जैसे एक मैग्नीफाइंग ग्लास सूर्य की रोशनी को एक जगह केंद्रित कर कागज़ को जला देता है, कम शक्ति वाले लेजरों को कई सेकंड के लिए लक्ष्य पर ध्यान केंद्रित करने की आवश्यकता हो सकती है, जबकि बड़े लेजर और शक्तिशाली लेजर वेपन बहुत जल्दी नुकसान कर सकते हैं। तुलना के लिए एक क्रूज मिसाइल में गाइडेंस सिस्टम, वॉरहेड ईंधन और टर्बोजेट इंजन जुड़ा रहता है, जो मिसाइल को लक्ष्य तक ले जाने में मदद करते हैं। लेजर वेपन इस क्रूज मिसाइल के गाइडेंस सिस्टम को क्षण भर में ही पिघला सकता है। साथ ही यह हथियार वॉरहेड या फ्यूल टैंक में विस्फोट करने की क्षमता रखता है। ऐसे में गाइडेंस सिस्टम और वॉरहेड या फ्यूल टैंक में विस्फोट होने से एरोडायनेमिकली मिसाइल अनस्टेबल होकर क्रैश हो जाता है। इनका इस्तेमाल लड़ाकू विमानों, ड्रोन और हेलीकॉप्टर को गिराने में भी किया जा, जाता है। साथ ही लड़ाकू विमान के पायलट को अंधा करने की इसकी क्षमता इसे बेहद विनाशकारी बना देती है। ये लेजर सिस्टम रडार की भी पकड़ में नहीं आते हैं। दुर्गा लेजर तकनीक का इस्तेमाल कर दूर से आ रही किसी भी बैलिस्टिक मिसाइल को पलक झपकते ही नेस्तनाबूद कर सकती है। दुर्गा की स्पीड ना तो दुश्मन को संभलने का मौका देगी और ना ही हमले का कोई सबूत छोड़ेगी। कई रिपोर्ट के मुताबिक दुर्गा की स्पीड तीन सौ हजार किलोमीटर प्रति सेकंड हो सकती है, जो इसे बहुत प्रभावशाली व सटीक बना देती है। हालाँकि ऐसी उच्च शक्ति वाले लेजर हथियारों को विकसित करना बेहद मुश्किल है, क्योंकि हाई इंटेंसिटी लेजर पैदा करने के लिए इसका सिस्टम बहुत जल्दी गर्म हो जाता है, जिसे समय के साथ ऑपरेट करना मुश्किल हो सकता है। इकोनॉमिक टाइम्स के मुताबिक डीआरडीओ शॉर्ट, मध्यम और लॉन्ग रेंज के इन हथियारों को तैयार करने में जुटा है। सेना को एक बुलेट फायर करने में 800 रुपए के करीब खर्चा पड़ता है। ऐसे में बड़े मिशन या युद्ध में देश को भारी भरकम खर्च वहन करना पड़ता है। साथ ही आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वॉरफेयर के समय में उन्नत मिसाइल और हथियारों से निपटने के लिए एक कदम आगे के हथियारों के साथ लड़ना पड़ सकता है। ऐसे में दुर्गा की ऑपरेटिंग कॉस्ट कम और क्रूज मिसाइल को बर्बाद करने की क्षमता उसे मॉडर्न वॉरफेयर के लिए एक घातक हथियार बना देता है। हालाँकि इस हथियार को डेवलप करने का खर्चा अभी भी काफी भारी भरकम है।
सुनने में आया था कि डीआरडीओ ने शुरुआती चरण के बाद ही सरकार से 100 मिलियन डॉलर की मांग की थी और वो मिलने की उम्मीद पूरी थी, पूरी है और वह दुर्गा की तरह लेजर वेपन से संबंधित कई परियोजनाओं पर काम कर रहा है। इन परियोजनाओं में kilo ampere linear injector, Kali, project Aditya और वायु रक्षा डेजलर भी शामिल है। जानकारी के लिए भारत के अतिरिक्त चीन और रूस भी इस सिस्टम पर काम कर रहे हैं। दुबई में हुए एक डिफेंस एक्सपो में चीन ने ऐसे ही एक हथियार साइलेंट हंटर का मॉडल पेश किया था। चीन के मुताबिक यह हथियार अमेरिकी एलओडब्ल्यूएस से भी शक्तिशाली है। हालाँकि अभी तक चीन के पास कोई हथियार होने का पर्याप्त सबूत नहीं है। देखो डीईडब्ल्यू के लिए विकासात्मक चुनौतियाँ बहुत होती हैं। ऐसे उच्च शक्ति वाले लेजर हथियार विकसित करना आसान नहीं है। शुरुआत करने वालों के लिए सिस्टम को पर्याप्त बिजली प्रदान करना एक महत्वपूर्ण चुनौती है। युद्ध के मैदान में उत्पन्न होने वाले सभी महत्वपूर्ण परिदृश्यों में एक महत्वपूर्ण शक्ति स्रोत की उपलब्धता की गारंटी नहीं दी जा सकती है। बड़े पैमाने पर ऊर्जा के उपयोग के परिणाम के रूप में उभरने वाला एक और मुद्दा हीटिंग है। उत्पन्न उष्मा की मात्रा डीईडब्ल्यू की कुशल तैनाती के लिए एक महत्वपूर्ण बाधा के रूप में कार्य करती है और इसके संचालन के दौरान उत्पन्न गर्मी बिजली की खपत को प्रभावित भी करती है। इसके अतिरिक्त यह सिस्टम के समग्र आकार और वज़न को भी प्रभावित करता है। इस संबंध में चुनौती एक शीतलन तंत्र का निर्माण है। लेजरों के साथ एक और समस्या है। जब वे किसी लक्ष्य की ओर यात्रा करते हैं तो लेजर किरणें वायुमंडलीय प्रभाव जैसे जल वाष्प, धूल, प्रदूषक आदि पर आती हैं, जो ऊषा ऊर्जा को अवशोषित या अपवर अपवर्तित करके उसे विकृत भी कर सकती हैं और फोकस की हानि का कारण बन सकती हैं। इस प्रकार यह सुनिश्चित करना भी आवश्यक है कि डीईडब्ल्यू से उत्पन्न किरण दिए गए लक्ष्य पर केंद्रित हो। इसमें लेंस बनाने में बहुत सारे नवाचार शामिल हैं जो बीम पर ध्यान केंद्रित कर सकते हैं। ऑप्ट्रोनिक्स या ऑप्टोइलेक्ट्रॉनिक्स विभाग। अन्य विचार भी यहाँ पर चलन में है। उदाहरण के लिए, एक लेजर किसी मिसाइल को केवल तभी रोक सकता है यदि वह अपने इलेक्ट्रॉनिक्स पैकेज को काटने के लिए पर्याप्त ऊर्जा उत्पन्न करता है। एक प्रतिद्वंदी एक सख्त मोटी बाहरी ढाल परत जोड़ सकता है। इस प्रकार इसे डीईडब्ल्यू से बचाया जा सकता है। इसके अलावा चूँकि एक लेजर हथियार एक बार में केवल एक ही लक्ष्य पर ध्यान केंद्रित कर सकता है, मिसाइलों की एक बौछार डीईडब्ल्यू रक्षा को ध्वस्त कर सकती है। साथ ही कम ऊंचाई पर उड़ने वाले क्रूज मिसाइलों को निशाना बनाना, जो अक्सर नज़रों से ओझल हो जाती है, वो भी समस्याग्रस्त होगी। गर्मी चाहने वाले गतिज इंटरसेप्टर को इस समस्या का सामना नहीं करना पड़ता है। डीआरडीओ ने भविष्य की जरूरतों को देखते हुए अगले 10 साल की योजना तैयार की है। पहले फ़ेज़ में ऐसे हथियारों की रेंज को 6 से 8 किलोमीटर, फिर दूसरे फ़ेज़ में 20 किलोमीटर। इस हथियारों की खासियत क्या है कि इनके, इसमें दुश्मन का बचना मुश्किल है। ये बेहद सटीक निशाना लगाते हैं। अन्य हथियारों की तुलना में इनकी ऑपरेशनल कॉस्ट भी कम होती है और एक साल, एक साथ हमला करने वाले टारगेट्स को अकेले एक लेजर हथियार संभाल सकता है, अगर बिजली की सप्लाई सही से मिल रही हो और तो इसे कई बार उपयोग किया जा सकता है। अमेरिका ने कई साल पहले 33 किलोवाट के लेजर गन से ड्रोन्स मार गिराए थे। अमेरिका के पास 300 से 500 किलोवाट तक के डायरेक्ट एनर्जी वेपन बनाए हैं उसने, जो क्रूज मिसाइलों पर भी हमला कर सकते हैं। भारतीय सेनाओं के लिए पहले फ़ेज़ में 20 high power electromagnetic weapon system की ज़रूरत होगी। ये 6 से 8 किलोमीटर रेंज के होंगे। दूसरे फ़ेज़ में 15 किलोमीटर रेंज रेंज वाले पावर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेपन सिस्टम की ज़रूरत पड़ेगी। डायरेक्ट एनर्जी वेपन एक ही जगह पर तैनात करके आप कई किलोमीटर दूर तक हमला या बचाव कर सकते हैं। इससे निकलने वाली किरणें, चाहे वो लेजर हो या इलेक्ट्रोमैग्नेटिक किरणें हो या फिर सब एटॉमिक पार्टिकल्स या फिर माइक्रोवेव किरणें, ये दुश्मन को पल भर में चित कर देती हैं। इनके निकलने से लेकर हिट करने तक कोई आवाज़ या धमाका नहीं होता, इसलिए दुश्मन को इनके हमले का पता नहीं चलता। भारतीय सेना को एक मिसाइल को नष्ट करने के लिए कम से कम 500 किलोमीटर, किलोवाट का लेजर हथियार चाहिए। इनके अलावा ऐसे भी हथियार बनाए जा रहे हैं जो माइक्रोवेव किरणें छोड़कर दुश्मन के इलेक्ट्रॉनिक रेडियो सिस्टम, संचार सिस्टम आदि को नष्ट कर देंगे। संचार की कमी और कमांड ना दे पाने की स्थिति में दुश्मन बेहद कमज़ोर हो जाता है, इससे उस पर हमला करना आसान हो जाता है। आपको, आपकी क्या राय है? प्लीज़ कमेंट करके लिखें। धन्यवाद।